आज मैं शेडी में हूँ और मैंने आज बाबा का दर्शन किया अब मैं यहां से मुंबई की तरफ बाइक राइट से जा रहा हूँ और रास्ते में जाते वादेव का काफी पुराना 3000 साल पुराना मंदिर है जिसका नाम है गोडेश्वर मादेव मंदिर तो आज हम गोडेश्वर मादेव मंदिर की दर्शन करते वे हम मुंबई के तरफ जाएंगे तो बने रहे हैं वीडियो में हम चलते हैं सिदा सिन्नर जो यहां से 58 किलोमेटर पर है गोडेश्वर मादेव मंदिर है करपूर गौरम करुनाबतारम संसार सारम पुचकेत्रहारम करपूर गौरम करुनाबतारम संसार सारम पुचकेत्रहारम सदाव संतम विदेव दिंदे खवं भलामी सहितम नमामी करपूर गौरम करुनाबतारम संसार सारम पुचकेत्रहारम सदाव संतम विदेव दिंदे खवं भबामी सहितम नमामी एर बजो एक वड़ान, तर्नावा ताहं चानसर सार मुचिन दिरमार, चात अब बसन्तम, कई देवर एंदे, परिंड उमों बाहनी, सेथा मनावानी तुछ पॉटियों जिन्नर में जिन्नर दैसिल के जज बगणती यह इक राइट है और यह राइट पार्टे जिए सामचाना नहीं है जिए इस अधर मंदिर के तरफ करता है काफी इसी सफर था यह शेडी से और देशन अधर हुथा आने में हाइवे काफी अच्छा है कोई दुक्त इतनी हुई नॉन स्टॉप में शेडी से सिम्लर अल्मस 45 मिनिट के अंदर बहुच ज़िया अब चलते हैं हम यहां से सिरा मंदिर में और देखते हैं मंदिर कैसा है अज़िए करपूर गोरं करुनावतारं संसार सारं बुझ गेंद्र हारं करपूर गोरं करुनावतारं संसार सारं बुझ गेंद्र हारं सदावसंतं विदेवरिंदे खवं भवानी सितम्नमामी करपूर गोरं करुनावतारं संसार सारं बुझ गेंद्र हारं सदावसंतं विदेवरिंदे खवं भवानी सितम्नमामी पुर्वारं पुर्नावताःं संसरसारं भुचिते द्रहारं जात्रवाचंतं क्विते बरेंगे पहां बावानी से दनावानी इस मंदिर का खास बात यह है कि यह मंदिर कोल सकार में बना यह जैसे कि शंकर भागवान खुद तपट essa कर रहे हैं और इंअधे पॉइंट है जहां से जी दिखता एक कि शंकर भागवान यहां पर शंकर भागवान चाप बैठ्थे होते हैं पुझे के लिए वोलता है अपन पुझे बैठा है वोग जोग तो कोप्रे वसका गोंड़ा मेंड़े सब कुछ दिखता है तुम्हेरे को आने पड़ा है चोटा मंदर है वो बाड़ा होता है विशिष्टा अंगल जाने से मन के एक मंदिर के दूख है तुम्हेरे को द्रश्ट के थ्रू होता है या कहां के लोग करते हैं करते हैं लक्ष मन करता है इसने शनी में बोलता हूं में इलिए इतना नीकि-पूसा शाही टाइम होता है यहां पे निए इदर फिक्टिव गोले को एदर तुम पंधीपूरु में को आज हूए इदर हमारा गाउमें के सब भुजरगात में छोठे बड़े आते हैं इदर पंधीपूरु में होती है दिवाली के बाजू में उदर पंती बड़े होती है श्युवरत हुए इंद इप ये होता है इस् करें रद्दा जी इतना बताने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया जाल जाले याम यूटूब पर डालेंगे और हम चाहेंगे जिस्ट आलो देश में सारे दुनिया से लोग यह बादाए और यह मंदिर का नाम सारे जाब करें तो यह बहुत पुराना जाए तरफूर गौरम करुना बतारम संसार सारम बुचकेत्र हारम करपूर गौरम करुना बतारम संसार सारम बुचकेंद हारम सदाब संतम विदेव दिंदे कवं अलामी सहितम नमामी काईज यह है गौणडेश्वर महाद्यों का मंदिर 11th century का मंदिर है यह काफी पुराना है यहां का अर्खिटेक्चर यहां का श्टोन बहुत खुपसरत है बहुत अच्छा है बस थोड़ा गौर्मेंट को इसको ध्यान देने की जरुवत है और टूरिश्ट लोगों को भी यहां आना चाहिए क्योंकि यह से बहुत कनेक्टेड है मे संसार सारम गुजगेंद्र हारम तो दोस्तों यही है गौंडिश्वर मंदीर अगर आपको भी कभी मौका मिले आप शेडी के तरफ जा रहें तो जरूर इस मंदीर पर आए और यहां के लोकल लोगों से जब मैने बात किया है वही लोग इस मंदीर का सारा मैनेजमेंट देखते हैं काफी फ्रेंडली लोग तो मैं मंबई जा रहा हूँ और ऐसे ही आप लोगों के वीडियो बनाते रहूंगा थैंक यू बाए मिलते हैं बहुत जल्दी